राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन ये दो कलाकार सत्तर के दशक के वो सुपरस्टार हैं, जिनको लोगों ने खूब सारा प्यार दिया। एक बॉलीवुड का पहला सुपरस्टार बना तो वही दूसरा सदी का महानायक। एक जमाना था जब राजेश खन्ना प्रोड्यूसर्स की पहली पसंद हुआ करते थे, और फिर एक दौर ऐसा भी आया कि हर दूसरी फिल्म में अमिताभ बच्चन का चेहरा दिखने लगा था और राजेश खन्ना की सिर्फ अच्छी फिल्मों का दर्शकों को इंतजार करना पड़ता था। ये दौर क्यों बदल सा गया? क्यों राजेश खन्ना अपने स्टारडम को बचा नहीं पाए? फिर कैसे अमिताभ बच्चन सुपरस्टार से महानायक बन गए और कैसे आज भी वह तीनों खान और नए कमर्स के बीच वह बराबर की टक्कर में खड़े हैं। राजेश खन्ना और अमिताभ बच्चन ये वो दो स्टार हैं जिनके साथ पुराने दौर के विलेन का काम करने वाले यानी प्रेम चोपड़ा ने काम किया है। Prem Chopra ने बताया कि कैसे दोनों में से सिर्फ एक ही अपना स्टारडम बनाए रखने में कामयाब हुआ और दूसरे स्टार ने इस बात को नहीं समझा और समय से पहले ही सब कुछ खो दिया। बदलाव के बारे में उन्होंने कभी सोचा ही नहीं। तो फिर कैसे हुआ राजेश खन्ना का डाउनफॉल? उन्होंने कहा कि राजेश खन्ना अपने पुराने अंदाज को ही बरकरार रखने की कोशिश में लगे रहे, लेकिन दर्शकों ने इसे स्वीकार नहीं किया। वे फिल्में नहीं चलीं। वह इस तथ्य का सामना नहीं कर सके कि वह पहले जैसे सुपरस्टार नहीं रहे, जिससे वो डाउनफॉल पर चले गए। लेकिन अमिताभ अलग थे। वह इतने सालों तक सुपरस्टार थे, लेकिन सही समय पर उन्होंने करेक्टर रोल्स की तरफ रुख किया। प्रेम चोपड़ा ने कहा कि मुझे कभी-कभी आश्चर्य होता है, इस उम्र में वह पहले से कहीं ज्यादा व्यस्त है। उन्होंने कहा, अमिताभ बच्चन हमेशा एक इंटेलिजेंट और समय के पाबंद एक्टर रहे हैं। राजेश खन्ना भी जाने माने एक्टर रहे, लेकिन उन्हें हर समय सेट पर लेट पहुंचने की आदत हो गई थी। हर कोई उनकी ये आदत तो बर्दाश्त नहीं कर सकता था ना। जब सेट पर सब लोग तैयार हो जाते थे तब वो सेट पर लेट आते थे और फिर दूसरों को वेट करवाते थे। प्रोड्यूसर्स उन्हें शॉट से पहले लंच करने के लिए भी कहते थे, लेकिन वह दिन का काम पूरा करने के बाद ही खाना खाते थे।